आज हम इस नए तरीके से कटहल की सब्जी बनाएंगे। ये बनाना बहुत ही आसान है, आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। यहाँ पर चार से पाँच प्याज लिए हैं, इसे छीलकर इस तरह से काट लिए हैं। कटहल एक के जी। सबसे पहले इस कटहल को छीलकर काट लेंगे। कटहल को इस तरह छोटे टुकड़ों में काटकर धो लिए हैं। सबसे पहले कटहल में सभी कुछ मिलाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर एक बड़ा कढ़ाई लिए हैं। अब इसमें डालेंगे कटहल, प्याज। अब इसमें दो तेज पत्ता डालेंगे। अब इसमें सभी सूखा मसाला डालेंगे। हल्दी पाउडर हाफ चम्मच, धनिया पाउडर दो चम्मच, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, जीरा और काली मिर्च का पाउडर हाफ चम्मच, तीखी लाल मिर्च पाउडर हाफ चम्मच, नमक एक चम्मच, या फिर आप अपना टेस्ट के हिसाब से नमक डाल सकते हैं। दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटा चम्मच सरसों का तेल। अब सभी को एक बड़े चम्मच से मिला लेंगे। सभी मसाला को अच्छी तरह मिला लिए हैं। अब प्रेशर कुकर को गरम कर लेंगे। प्रेशर कुकर गरम हो चुका है। अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें डालेंगे दो तेज पत्ता, थोड़ी सी लौंग, दो बड़ी इलायची। अब इसमें डालेंगे पांच फोरन एक चम्मच, सभी कुछ का हल्का कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें डालेंगे कटहल। सभी को अच्छी तरह मिला लेंगे और फ्लेम को तेज रखेंगे। सभी को अच्छी तरह मिला लिए हैं। चार से पाँच मिनट इसे इसी तरह भूनेंगे। सभी को चार मिनट भून लिए हैं। अब इसमें दो कटे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर को अच्छी तरह मिला लेंगे। फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे इसी तरह एक मिनट भूनेंगे। एक मिनट हो चुका है। अब इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। गरम मसाला हाफ चम्मच। अब इसे मिला देंगे। मसाला को अच्छी तरह मिला दिए हैं। अब इसमें पानी डालेंगे एक छोटा कटोरा। वैसे आप अपना ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल सकते हैं। इसमें पानी डालकर अच्छी तरह मिला दिए हैं। अब इसका ढक्कन बंद करके दो सीटी लगाएंगे। फ्लेम को मीडियम ही रहने देंगे। प्रेशर कुकर में दो सीटी लग चुका है। अब गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के बाद इसका ढक्कन खोलेंगे। प्रेशर कुकर पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब इसका ढक्कन खोल लेंगे। अब इसमें थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती डालेंगे।
धनिया पत्ती को अच्छी तरह मिला देंगे। ये kathal ki sabji तैयार हो चुका है। अब इसे सर्व कर लेंगे। ये kathal ki sabji तैयार हो चुका है और ये बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं। आप एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे घंटी के निशान को दबाएं ताकि हमारे आने वाले सारे नई रेसिपी का वीडियो आप सबसे पहले देख सके। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।